नमस्कार दोस्तों, इनकी आयु 38 इयर्स प्लस फाइव मंथ की हो चुकी है। इनके हाथ पर आपको एक अच्छी सी पैसा देने वाली fish sign भी नज़र आएगी। बुध पर्वत पर भी बहुत सुंदर सी fish sign है और एक इंट्यूशन की साइन भी है। और इसका प्रभाव मैंने सामने बैठकर महसूस किया, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो एक एक करके Palm Analysis करने की शुरुआत करते। जब किसी व्यक्ति के हाथ में सीधी या धनुषाकार रेखा बने तो व्यक्ति समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम यहाँ से चौड़ाई कम है, यहाँ से चौड़ाई ज़्यादा है, तो ऐसे लोग या तो जॉब करते या पार्टनरशिप करते हैं। पाम पूरा स्क्वायरिश है तो मेहनती होते हैं ऐसे लोग। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद होती है और सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे। और हाथ के मुकाबले अंगूठा ना कम मांसल है ना ज़्यादा मांसल है, तो कभी-कभी कॉम्प्रोमाइज़ नेचर करते होंगे, आता होगा, और कभी-कभी स्ट्रॉन्ग एटीट्यूड लेते होंगे। उंगलियां बहुत छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। सूर्य की उंगली थोड़ी सी बड़ी है, ये व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव देती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो आसानी से लेते हैं। ये उंगली बहुत छोटी है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इन सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। मैं इनको सलाह दूंगा, इनके पास अच्छी खासी साइन है, आप अकाउंटेंट एकदम परफेक्ट रखना, क्योंकि इस तरह की उंगली वाले उतना अच्छा अकाउंट नहीं रख पाते। बुध पर्वत पर छोटी-छोटी लाइन है और ये साइन मैं क्लोजअप में अंदर बताऊंगा, काफ़ी उत्तम साइन है। और बुध पर्वत ना ज़्यादा उभार है ना दबा हुआ, पर व्यवस्थित है, मैं इसको कमज़ोर नहीं कहूँगा। अब सन माउंट की साइनें देखने की ओर चलते हैं। ये पहले बुध पर्वत वाली भी दिखा देता हूँ।
देखिए कितनी सुंदर साइन है। हाँ, थोड़ी मोटी है। अब ये कोई डायरेक्ट पैसा नहीं देती, ये इनडायरेक्ट पैसा देती है। यानी आप में जो बिजनेस समझ की जो सूझ है वो ट्रिमेंडस होती है। भूत पर्वत पर fish sign का मतलब है बिजनेस की समझ बहुत उत्तम होती है। और इतनी सुंदर साइन और काफ़ी बड़ी है। अब सनमाउंट की भी दिखा देता हूँ मैं। मैं ड्रॉ करूँगा, वहाँ पर जिस व्यक्ति को देखना स्क्रीनशॉट ले सकता है। ये यहाँ से एक बारीक सी लाइन निकल रही है और ये घूमकर ऐसे जा रही है और इस तरह से ये साइन बन रही है। तो इस तरह की साइन हो तो छप्पर फाड़ कर पैसा आता है जीवन में, छप्पर फाड़ कर। हाँ, इसमें और पतली होती तो ज़्यादा आता, इतनी स्ट्रांग नहीं है। यानी ये साइन जो मजबूत रेखाओं से बननी चाहिए उतनी मजबूत रेखाओं से नहीं बन रही है, तो कहीं ना कहीं प्रभाव कम होता है। पर फिर भी इतनी साइन होने का मतलब ही एक तरह से कहे तो छप्पर फाड़ के पैसा आना, एक साधारण व्यक्ति के हिसाब से तो छप्पर फाड़ के पैसा आता है इनके पास। तो इतनी सुंदर साइन है ये। एक यहाँ पर square sign भी है, ये व्यक्ति को मल्टी सिटी का काम करवाती और बड़ा स्क्वायर होता है तो इंटरनेशनल लेवल का काम भी होता है व्यक्ति का, और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह रहते हैं। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में तो बल्ले बल्ले है। और इनके हाथ में इंपोर्ट एक्सपोर्ट की लाइन भी है, वो भी मैं दिखाऊंगा, ये रही। और इनका काम भी है उस तरह का। शनि पर्वत एकदम दबा हुआ है, ये दबा हुआ हो तो तीन माइनस पॉइंट मिलते हैं। एक तो हमें जब से होश संभालते हैं ब्याज चुकाना पड़ता है, <coughs> कोई भी काम एक बार में नहीं होता, दो तीन बार मेहनत करने के बाद उस काम में सफलता मिलती है। और तीसरा माइनस पॉइंट होता है ब्याज हो गया, मेहनत हो गई और हार्ड वर्क आसानी से प्राप्त नहीं होती कोई चीज़, बहुत उसके लिए संघर्ष करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। तो ये तीन माइनस पॉइंट होते हैं इस तरह का शनि पर्वत हो तो।
यहाँ पे विद्या रेखा भी है काफ़ी अच्छी, व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ती है। जुपिटर माउंट को देखें तो ये टिल्टेड है, पूरा अतिक्रमण कर रहा है शनि पर्वत की ओर। इस तरह का अगर कंडीशन हो व्यक्ति के हाथ में तो पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं डिस्टर्ब करती है। हाँ, सांसारिक समस्या यानी हस्बैंड वाइफ में अगर बचपन में जोर से लग गया हो सर पर तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता, हस्बैंड वाइफ में न के बराबर होता है। <coughs> पर परिवार के लोगों पर बहुत ज़्यादा एक्सपेंस होता है ऐसे लोगों का, और कोई ना कोई समस्या सताती रहती है पारिवारिक। इतना उत्तम ट्रायंगल, मैं इसके लिए वीडियो के आगे बोल चुका हूँ कि आप लोगों को बहुत कुछ इसमें नया नया देखने मिलेगा। इस तरह का ट्रायंगल हो तो ऐसे लोगों को सरकारी लाभ और पॉलिटिकल लाभ प्राप्त हो सकता है। अगर न भी हो तो आम लोगों से ज़्यादा ये लोग संपन्न होते हैं। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स देती है। palmistry, astrology, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलते हैं। अंदरूनी मंगल काफ़ी उत्तम है तो व्यक्ति को शारीरिक ऊर्जा अच्छी खासी प्राप्त होती है। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। इस तरह का बाहरी मंगल हो तो व्यक्ति जब किसी से मिलता है, एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला अच्छी खासा याद रख सकता है, इतनी एनर्जी से मिलते हैं ये लोग, और संकट के समय अपने लेवल पर संकट का सामना करते हैं। अब मैं जो एक और साइन दिखाने वाला हूँ, इंट्यूशन लाइन, ये देखिए, ये एक तरह का लूप बनता है यहाँ पर, और माइंड लाइन के पास बने तो उतना ही स्ट्रांग होता है इंट्यूशन के लिए। और यही प्रॉब्लम इनके मन में ये था कि ये मेरे साथ होता क्यों है, मेरे साथ इंट्यूशन वाली चीज़ें होती क्यों है, और उसका जवाब आज मेरे पास जब ये आए पर्सनल में तब मिला। वीडियो बनाने का एक्स्ट्रा चार्ज दिया इन्होंने। तो ये वस्तु होती है। अब इनको इनके सवाल का जवाब मिल गया। मैं एक कोई वस्तु ढूंढ रहा था, मुझे मेहनत लग रही थी उस ढूंढने में, और इन्होंने कहा कि ये ओपन कीजिए, इसमें आपकी वस्तु है, और आप मानोगे नहीं, उसी के अंदर वो वस्तु निकली। ये इतनी पावरफुल साइन होती है इंट्यूशन लाइन। एक तरह का ईश्वर का आशीर्वाद समझिए आप।
यहाँ पर ट्रायंगल है, यहाँ पर भी ट्रायंगल है, दूसरे फोटो में मैं देख चुका हूँ। और एक ट्रायंगल यहाँ पर भी बन रहा है। ये व्यक्ति को विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है या कवि बनाता है। और चंद्र पर्वत भी अति उत्तम है। पानी अच्छा लगना, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगनी, निर्णय शक्ति अच्छी होती है और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। यहाँ पर सट्टे की भरपूर लाइन है। इस तरह की लाइन हो तो व्यक्ति शेयर मार्केट में सट्टा जनरली करता है, पर सट्टे के बहुत सारे रूप है। कोई मैच का सट्टा लगाता है, कोई शेयर मार्केट में सट्टा लगाता है, कोई एमसीएक्स में करता है। अब इनका जो काम है वही सट्टे जैसा है, यानी रोज रेट उसके फ्लक्चुएट होते हैं। खनिजों का काम है और उसमें रेट फ्लक्चुएट होते हैं, तो ये सट्टे की लाइन है। और शुक्र पर्वत भी अति उत्तम है। अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण व्यक्ति को मिलते हैं। हृदय रेखा में कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ से स्टार्ट हो रही है तो थोड़ा पैसे की तरफ झुकाव ज़्यादा रहता है और ये मोटी है तो इस तरह की मोटी हृदय रेखा हो तो आपाधापी लगा हुआ जीवन मिलता है। सुबह से लेकर रात तक व्यक्ति कोई ना कोई काम में बिजी रहता है, आपाधापी लगी रहती है। माइंड लाइन देखे तो अति उत्तम है, पूरी स्ट्रेट चल रही है। ऐसे लोग कभी भी बिना हिले डुले दस मिनट ज़्यादा खड़े रहेंगे तो पीछे कमर दर्द होता है। जैसे पत्नी के साथ हम खरीदी करने जाते तो आजकल कहीं बैठने की जगह होती नहीं मॉलों में, तो उस समय बहुत तकलीफों का सामना करते ये लोग, बैठने की जगह ढूंढते। हाँ, फिर वापस चलने मिल गया तो वो कमर दर्द अच्छा हो जाता है। फिर पूजा करते समय हम बिना सपोर्ट के बैठे तो भी दर्द होता है। दस मिनट पंद्रह मिनट से ज़्यादा बैठ गए तो दर्द होता है, और जैसे ही सपोर्ट मिल गया तो वो दर्द गायब। इतनी बड़ी माइंड लाइन हो तो व्यक्ति ज्ञानी भी भरपूर होता है, कोई ना कोई वस्तु का ज्ञान लेते ही रहता है और सोने के पहले ज्ञान लिए बिना नींद नहीं आती। अब जीवन रेखा पर चले तो यहाँ पर चलते हैं।
छब्बीस में एक राहु रेखा ने काटा, एक अट्ठाईस में काटा। इस समय भी कोई नियर एंड डियरर इनके जीवन में गया होगा। और एक ट्वेंटी नाइन के आसपास भी कोई नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी। और ये दो राहु रेखाएं थी, एक ट्वेंटी सिक्स की, एक ट्वेंटी एट की। अब उसके बाद इनकी राहु रेखाएं चालू हुई थर्टी टू में, फिर थर्टी थ्री के आसपास नियर एंड डियरर, फिर थर्टी फोर की वापस राहु रेखा और एक थर्टी सिक्स एंड हाफ की राहु रेखा। और यहाँ पर भी कोई नियर एंड डियरर इनके जीवन में गया होगा। फिर उसके बाद ये थर्टी नाइन की राहु रेखा आएगी, फोर्टी वन की राहु रेखा आएगी और फोर्टी थ्री के आसपास की राहु रेखा आएगी। ये तीन राहु रेखा है, इनको डिस्टर्ब करेगी। उसके बाद फोर्टी थ्री के बाद फोर्टी सिक्स की राहु रेखा है, ये बहुत लाइट है, ये यहाँ तक ज़्यादा तकलीफें है राहु रेखा की। उसके बाद तो बहुत लाइट है, अब दिख रही है तो मैं बता रहा हूँ, इसका कोई ख़ास ज़्यादा असर भी नहीं होगा लाइफ में। एक फोर्टी सिक्स की है, एक फोर्टी नाइन की है और इसके आसपास ही दो तीन सालों में दो नियर एंड डियरर की डेथ भी है। फिर फिफ्टी फोर की एक छोटी सी राहु रेखा, एक ऑफशूट है और एक फिफ्टी सिक्स की राहु रेखा है और एक फिफ्टी नाइन के आसपास ऑफशूट है। ये इस तरह से इनका जीवन चलेगा। उसके बाद कोई राहु रेखा नजर ही नहीं आ रही। ये ट्रैवल्स लाइन है, ये व्यक्ति को ट्रैवलिंग भरपूर कराती है। अब धन रेखा पर देखे कट, तो एक कट थर्टी सेवन के आसपास आया इनको और इनका करोड़ों का नुकसान करके चला गया। एक छोटा सा कट फोर्टी एट या फोर्टी नाइन के आसपास लगेगा, एक हल्का सा है, कोई ज़्यादा है नहीं। अब धन रेखा देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखे तो इतनी कोई स्ट्रॉन्ग धन रेखा नहीं थी। इस अब समझिए ना, थर्टी वन या थर्टी टू के आसपास यहाँ, और उसमें भी छत्तीस से लेकर सैंतीस तक अच्छा पीरियड नहीं था, बहुत ज़्यादा इनकम हुई नहीं होगी। पर थर्टी सेवन ये कट लगने के बाद इनके जीवन में उत्तम धन रेखा है, उत्तम। अब वो कहाँ डिस्टर्ब हो रही है वो भी मैं बताता हूँ, किस पीरियड में डिस्टर्ब हो रही है। फोर्टी थ्री या फोर्टी फोर से और इनकम बढ़ेगी इनकी, और एक छोटा सा कट समझिए ना फोर्टी सेवन के आसपास लगेगा हल्का सा, और यहाँ फिफ्टी टू के आसपास से फिफ्टी फाइव तक ऑन ऑफ रहेगी इनकम। इतने अच्छा पीरियड नहीं रहेगा आर्थिक रूप से, कम ग्रोथ वाला पीरियड रहेगा। ये तीन साल इतना अच्छा पीरियड नहीं रहेगा। उसके बाद ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर थ्रेड है, यहाँ पर भी है, और एक और नई धन रेखा, और एक और नई धन रेखा, फिर जीने तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। खाली तीन साल आर्थिक रूप से अच्छे नहीं जाने वाले, बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं मिलेगी आर्थिक रूप से। बीच बीच में आएगा पैसा फिर रुकेगा, आएगा पैसा रुकेगा, इस तरह की कंडीशन हो गई है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इतनी तकलीफों वाला हाथ नहीं है और आर्थिक संपन्नता काफ़ी अच्छी रहेगी। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।